एक्सरसाइज 2.3 से क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे विच इज़ ग्रेटर यहाँ पे दो क्वेश्चंस दे रखे हैं आपको और इनमें ये बताना है कि बड़ा कौन सा है। जैसे फ़र्स्ट को देखें two by seven of three by four ये वाला और three by five of five by eight यानी अगर इसका आंसर निकालें और हम इसका आंसर निकालें तो इन दोनों में से बड़ा कौन होगा? इसी तरह का इसका सेकंड पार्ट भी है। चलिए फ़र्स्ट पार्ट से शुरू करते हैं। तो फ़र्स्ट पार्ट में दे रखा है two by seven of three by four तो हम पहले इसका आंसर निकालेंगे। तो टू बाय सेवन ऑफ़ का मतलब होता है मल्टीप्लाई तो यानी इसको मल्टीप्लाई करना है थ्री बाय फोर से। अब मल्टीप्लाई में हम ये देखते हैं कि कोई ऊपर नीचे नंबर अगर कट रहा है तो उसे हम काट लेते हैं। तो मैं देखता हूँ कि सेवन तो टू और थ्री किसी से नहीं कट रहा, लेकिन ये जो फोर है, ये टू से कट रहा है। टू और फोर दोनों टू के टेबल में आते हैं। तो दोनों को मैं टू से डिवाइड करूँगा तो ये टू वन ज़ा टू हो गया और ये टू टू ज़ार फोर हो गया तो यहाँ पे टू आ जाएगा। अब कुछ नहीं कट रहा ऊपर नीचे तो वन मल्टीप्लाई थ्री ऊपर आ गया है थ्री वन ज़ा थ्री और नीचे सेवन टू ज़ार ये हो गया है फोर्टीन। तो इसका आंसर मैंने निकाल लिया। दूसरे वाले का आंसर निकालते हैं तो थ्री बाय फाइव ऑफ़ की जगह मल्टीप्लाई लेंगे और फाइव बाय एट। अब यहाँ पे फाइव फाइव से कटता मुझे दिखाई दे रहा है, दोनों फाइव के टेबल में आते हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव। अब एट ऊपर थ्री से या वन से किसी से नहीं कटता, तो हमारे पास सिर्फ यही ऑप्शन है कि ऊपर की मल्टीप्लाई ऊपर वाले से कर देंगे, यानी थ्री वन ज़ा थ्री और नीचे वन मल्टीप्लाई एट यानी एट वन ज़ा एट। अब ये इनके आंसर तो आ गए हैं, लेकिन बड़े और छोटे का हमें तब पता चलेगा जब नीचे के इनके डिनोमिनेटर सेम होंगे। यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम नहीं है, ये 14 है और ये 8 है। तो डिनोमिनेटर सेम करने के लिए ये जो नीचे के दो नंबर्स हैं इनका हम एलसीएम लेंगे, यानी डिनोमिनेटर्स का एलसीएम लेंगे। तो एलसीएम ले लेते हैं 14 और 8 का। सबसे पहले 2 से स्टार्ट करते हैं, अगर कोई नंबर 2 से डिवाइड होता है तो हम 2 से ही स्टार्ट करते हैं। तो 2 से यहाँ दोनों ही हो रहे हैं, इसे 2 से डिवाइड करूंगा तो 7 आएगा, इसे 2 से डिवाइड करूंगा तो 4 आएगा। अभी यहाँ 4 2 से हो रहा है तो मैं 2 से ही अपने सवाल को चलाऊंगा। 7 तो 2 से पूरा डिवाइड होता नहीं है तो 7 एज इट इज रहेगा। 4 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 आ गया। नेक्स्ट फिर ये 2 से डिवाइड हो रहा है तो 2 से ही चलेगा सम। 7 होता नहीं है तो एज इट इज उतर जाएगा। 2 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 1 आ गया। अभी यहाँ 1 हो गया यानी इसका काम तो खत्म हो गया। इस 7 को 7 से ही डिवाइड किया जा सकता है, 7 को 7 से डिवाइड किया तो 1 आ गया। यहाँ ऑलरेडी 1 बन चुका था। तो ये जो साइड में आए हैं फैक्टर्स ये हमको एलसीएम देंगे। तो 2 into two into two into seven इनका प्रोडक्ट करेंगे, टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, एट सेवन ज़ार फिफ्टी सिक्स, यानी फिफ्टी सिक्स एलसीएम है। तो इन दोनों के नीचे मुझे 56 ही बनाना है।
यानी थ्री बाय फोर्टीन के नीचे मुझे 56 बनाना है और यहाँ पे थ्री बाय एट इसके डिनोमिनेटर को भी मुझे 56 ही बनाना है। अब मैं ये लगाऊंगा दिमाग कि 14 को क्या करूं ताकि 56 बन जाए। अब 14 से 56 बन रहा है, यानी छोटे से बड़ा बन रहा है, दैट मीन्स कि मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो 14 का टेबल मैं 56 तक पढ़ूंगा तो 14 4 पे 56 आता है, 14 4 जार 56 होता है। अब यहां 4 से किया है तो यहां भी मुझे 4 से ही करना पड़ेगा इक्वलेंट fraction बनाने के लिए, ताकि कोई fraction पे असर ना पड़े। अगर यहां 4 से किया है तो यहां भी उसी नंबर से करेंगे। थ्री फोर जार हो गया है 12। अब यहां पे मैं देखता हूं 8 को मुझे 56 बनाना है तो 8 का टेबल मैं 56 तक पढ़ूंगा तो 8 सेवन जार होता है 56। अब यहां 7 से किया है तो ऊपर भी 7 से ही करना पड़ेगा। थ्री सेवन जार ट्वेंटी वन। अभी जो दो मेरे आंसर्स आए हैं फाइनली, एक तो आया है 1256 और इस तरफ वाला आया है 2156। अब नीचे तो दोनों के सेम हो गए। इस बात का मतलब यह हो गया कि दो बच्चे हैं, दोनों का 56 56 मार्क्स का पेपर हुआ है। एक के 12 नंबर आए हैं 56 में से, एक के 56 में से 21 नंबर आए हैं। तो नीचे बराबर होते ही हमें साफ समझ में आने लगता है कि नंबर कौन से ज्यादा है, कौन बड़ा है। तो 21 बड़ा है इसके अंदर, तो इधर मैं बड़े का निशान लगा दूंगा। अब मुझे अपना आंसर लिखना है इनकी फॉर्म में, जो मेरे क्वेश्चन बुक में दे रखे हैं ना, इसकी फॉर्म में। तो देयरफॉर ये जो 2156 है ये किससे आया है, ये आया है इस वाली साइड से, और यहाँ पे क्या है थ्री बाय फाइव और फाइव बाय एट, तो ये बड़ा है। तो therefore three by five of five by eight is greater. तो इस तरह से इस क्वेश्चन को किया जाता है। चलिए इसका सेकंड पार्ट भी करते हैं। सेकंड पार्ट के अंदर one by two of six by seven एक है और दूसरा जो है two by three of three by seven है। तो बारी बारी से इनका इनके नीचे मैं सॉल्यूशन करता हूं। यहां वन बाय टू ऑफ का मतलब हो गया मल्टीप्लाई और सिक्स बाय सेवन। अब यहां टू जो है सिक्स से मुझे कटता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि टू के टेबल में टू और सिक्स दोनों आते हैं। तो टू वन ज़ा टू हो गया और टू थ्री ज़ा सिक्स हो गया। अभी कोई नंबर ऊपर नीचे नहीं कट रहा है, नीचे सेवन है, सेवन से ना थ्री कटता है ना सेवन से वन कटता है। तो one into three, three one ज़ा थ्री तो हो गया है ऊपर, और वन इंटू सेवन यानी सेवन वन ज़ा सेवन हो गया है नीचे। तो ये इसका आंसर आ गया। इसका आंसर निकालते हैं, वन अपॉन थ्री ऑफ की जगह मल्टीप्लाई थ्री बाय सेवन।
यहाँ थ्री नीचे और ऊपर, ये मुझे कटते हुए दिखाई दे रहे हैं। हमेशा कोई भी नंबर आपका ऊपर हो और नीचे हो, अगर वो सेम टेबल में आते हैं तो वो उसी टेबल से डिवाइड हो जाते हैं, इसी को हम कटना बोलते हैं। अब ये ऊपर और नीचे कहीं भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि जस्ट इसके ऊपर ही हो, बस एक न्यूमरेटर में होना चाहिए, एक डिनोमिनेटर में होना चाहिए, कितनी भी दूर लेफ्ट राइट कहीं पे भी हो, बस ऊपर और नीचे होना चाहिए। यहाँ थ्री यहाँ है, लेकिन इसके ऊपर ये यहाँ है, तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि कितनी दूर है, बस एक न्यूमरेटर में हो और एक डिनोमिनेटर में हो। तो थ्री और थ्री दोनों कट जाएंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, ऊपर वन मल्टीप्लाई वन ये हो गया है वन। सर ये टू नहीं है, यहाँ ये टू है, मैंने वन लिख दिया गलती से, ये टू बाय थ्री है। तो टू वन ज़ा टू, तो ऊपर तो ये टू हो गया है और नीचे seven multiply one, seven one ज़ा सेवन हो गया। अब मेरे फाइनल आंसर्स हैं, मैं देखता हूं कि नीचे की जो डिनोमिनेटर्स है ना वो बिल्कुल सेम है, यानी किसी बच्चे के सेवन में से लेट सपोज सेवन में से थ्री मार्क्स आए हैं और उसी टेस्ट में सेवन में से टू मार्क्स आए हैं, तो नीचे की चीज जब सेम हो जाती है ना तो फिर हम ऊपर देखते हैं कि कौन छोटा है कौन बड़ा है, जो बड़ा होता है वही बड़ा होता है। तो सेवन में से थ्री बड़ा है, यानी ये वाली साइड ग्रेटर है, तो ये नंबर बड़ा है। और ये किससे आया है, ये आया है one by two of six by seven से। तो हम ये लिखेंगे अपने आंसर में, therefore one by two of six by seven is greater. Question खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।